देश की सबसे बड़ी मेडिकल परीक्षा नीट यूजी 2024 के परिणामों में एलन nagpur के छात्रों ने श्रेष्ठता साबित की है, जिसके विषय में जानकारी देने के उद्देश्य से पत्रकार परिषद का आयोजन किया गया था।
इस समय जानकारी देते हुए जोनल हेड एवं सेंटर हेड आशुतोष हिसारिया ने बताया कि एनटीए की ओर से सड़सठ स्टूडेंट्स को ऑल इंडिया रैंक एक दी गई। इन सभी ने 720 अंक प्राप्त किए हैं। काउंसलिंग के आधार पर इन सड़सठ स्टूडेंट्स में से एलन क्लासरूम स्टूडेंट वेद शेंडे ने ऑल इंडिया टॉप किया है। इसके साथ ही nagpur के ही क्लासरूम स्टूडेंट कृष्णमूर्ति ने भी 720 अंक प्राप्त कर ऑल इंडिया रैंक एक प्राप्त की है। इसके साथ ही श्रीरंग नीलम जोशी ने 715 अंक के साथ ऑल इंडिया रैंक पचासी प्राप्त की है। इस समय हिसारिया ने बताया कि अब की जानकारी के अनुसार सेंटर के लगभग 155 स्टूडेंट्स को 600 से अधिक अंक प्राप्त हुए हैं। इनमें से उनसत्तर को 650, 28 स्टूडेंट को 680 से अधिक तथा 16 स्टूडेंट्स को 700 से अधिक या इससे भी अधिक प्राप्त हुए हैं। ऑल इंडिया रैंक के अनुसार देखें तो दो स्टूडेंट्स ने टॉप 10 में, टॉप 100 में तीन, टॉप 500 में आठ तथा टॉप हजार में 11 स्टूडेंट्स ने स्थान प्राप्त किया है। नेशनल रिजल्ट में एनटीए की ओर से सड़सठ स्टूडेंट को ऑल इंडिया रैंक एक दी गई है। इन सभी ने 720 अंक प्राप्त किए हैं। काउंसलिंग के आधार पर इन सड़सठ स्टूडेंट्स में एलन क्लासरूम वेद शेंडे ने ऑल इंडिया टॉप किया है। एलन के 26 स्टूडेंट्स को ऑल इंडिया रैंक वन प्राप्त हुई है। इनमें 17 क्लासरूम तथा 9 स्टूडेंट डिस्टेंस लर्निंग से है। इन 17 एलन क्लासरूम स्टूडेंट्स में वेद शेंडे, माजिन मंसूर, रूपायन मंडल, प्राचिता खुशबू, शैलजा, दिव्यांश, शशांक शर्मा, आर्यन शर्मा, कहकशा परवीन, कृष्णमूर्ति पंकज शिवाल, वेद पटेल, माने नेहा, कुलदीप, ऋतिक राज, तेजस सिंह, अभिनव किसना और जानवी शामिल है। इसके अलावा तथागत अवतार, अंजलि आदर्श सिंह, अर्कदीप दत्ता, ईशा कोठारी, उमम्या मानव प्रया, दर्श पगधर, शिखिन गोयल ने एलन से डिस्टेंस लर्निंग से जुड़कर ऑल इंडिया रैंक वन प्राप्त की है। इसमें साथ ही टॉप 100 में 40 स्टूडेंट्स एलन से है, जिससे 28 क्लासरूम तथा 12 दूरस्थ शिक्षा से एलन से जुड़े हैं। इस समय आशुतोष हिसारिया ने हमारे संवाददाता से संवाद साधा।
नमस्कार, INBCN NEWS में आपका स्वागत है। दर्शकों, जिस प्रकार से देखा गया है नीट जो है देश की सर्वोत्तम जो है सर्वोत्तम परीक्षाओं में से सर्वोत्तम टफ परीक्षाओं में से एक आती है और एलन इंस्टीट्यूट में इस वक्त हम मौजूद है। एलन करियर इंस्टीट्यूट द्वारा जो है इस नीट की परीक्षा की प्रिपरेशन कराई जाती है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जोनल हेड आशुतोष हिसारिया जी। क्या बताना चाहेंगे एलन करियर इंस्टीट्यूट द्वारा जो बड़ी उपलब्धि है छात्रों ने ली है, किस प्रकार की स्थिति है, क्या बताना चाहेंगे सर?
बहुत अच्छा लग रहा है। एलन nagpur ने एक कीर्तिमान बनाया है। नीट का जो रिज़ल्ट आया है उसके अंदर एल एन nagpur के दो विद्यार्थी वेद शेंडे, इन्होंने परफेक्ट स्क्वायर स्कोर 720 लाया है नीट के अंदर और ऑल इंडिया रैंक 1 है। इसी प्रकार कृष्णमूर्ति सिवाल, इन्होंने भी परफेक्ट स्कोर किया है 720 का, ऑल, ऑल इंडिया रैंक 720 है। इसके अलावा एल एन nagpur के छात्र श्रीरंग जोशी और अमन देवांगन, इन्होंने 715 अर्जित किए हैं। इसी के साथ प्रेरणा, इस विद्यार्थी ने भी 715 अंक अर्जित किए हैं नीट के exam में। और ईशान कड़ुस्कर, इनके 711 मार्क्स इस नीट की exam में आए हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा रिजल्ट है और हमारे लिए गौरव की बात है कि पूरे देश में दो छात्र सर्वप्रथम आए हैं और ऑल इंडिया रैंक 1 इन्होंने अर्जित किया है और दोनों एल एन nagpur के छात्र रहे हैं।
कई बार जो है छात्रों का, मेधावी छात्रों का सपना होता है कि वो डॉक्टर बने, लेकिन कई बार अच्छा इंस्टीट्यूट ना मिलने के कारण, अच्छा शिक्षा संस्थान ना मिलने के कारण उनका ये सपना अधूरा रह जाता है। क्या बताना चाहेंगे ऐसे स्टूडेंट के विषय में आप सब?
देखिए, exam नीट का जैसा कि हम जानते हैं देश के बड़े एग्ज़ाम्स में से एक है और एक कॉम्पिटिटिव exam है। इसके अंदर एक बहुत स्ट्रक्चर्ड तरीके से ट्रेनिंग की आवश्यकता होती है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी टीम और एक बहुत ही अच्छी एक्सपोजर जहाँ मिलती है उन संस्थानों के अंदर जैसे प्रिपरेशन करते हैं तो उससे लाभ होता है निश्चित रूप से विद्यार्थियों को। और मैं बस यही कहना चाहूँगा कि पूरी ईमानदारी के साथ में नीट का जो क्यूरिकुलम है वो एन सी ई आर टी बेस्ड है, हम जानते हैं, और उसी क्यूरिकुलम को स्टिक करते हुए एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से, एक सिस्टमेटिक तरीके से, एक प्रॉपर गाइडेंस के साथ यदि प्रिपरेशन करें तो निश्चित रूप से एक अच्छी सफलता नीट के अंदर अर्जित की जा सकती है।
दर्शकों, जिस प्रकार से हमने आशुतोष हिसारिया से बात की, नीट जो है देश के सर्वोत्तम साथ ही साथ सर्वाधिक टफ परीक्षाओं में से एक है। जिन्हें अब डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनने की जो है प्रथम चरण होता है नीट की परीक्षाएं जो है पास करना। पास ही नहीं करना तो एक अच्छे स्कोर के साथ जो है देश के सामने, देश की इस प्रतियोगिता में भाग लेना। जिस प्रकार से आशुतोष हिसारिया ने बताया कि एक अच्छे संस्थान के साथ साथ ईमानदारी से पढ़ाई, अच्छी लगन के साथ पढ़ाई, यही जो है अच्छे, अ, फल, इसका अच्छा फल मिलता है।
कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।